Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे बात करूँगा किस तरीके से प्लान कर सकते हैं कल के दिन। और कल ट्यूसडे है, आज मार्केट यूएस में क्लोज है, फ्यूचर्स चल रहे हैं और फ्यूचर्स लोअर लेवल से ठीक ठाक रिकवरी दिए हैं। फ्राइडे को भी जो यूएस का मार्केट था वो लो पे नहीं बंद हुआ था, अच्छा खासा बाउंस हुआ था नैस्डैक में। और अभी फ़िलहाल ऐसा माहौल लग रहा है कि हो सकता है यहाँ पे एक इंटरमीडिएट बाउंस हो और एक सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि क्रिप्टो भी अच्छा खासा बाउंस दिए हैं, आपका डॉलर थोड़ा नीचे आया है, थोड़ा आपका क्रूड ऑयल नीचे आया है, गैस नीचे आई है, तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी मार्केट को रिलीफ दे रही हैं, क्योंकि सारा जो तमाशा है वो इन्फ्लेशन का है। और अगर चीज़ें कमोडिटी गिरेंगी तो ये रिसेशन का हल्ला मचना ही ज़रूरी था, और जब रिसेशन का हल्ला ज़्यादा मचेगा और रिसेशन के हल्ले के कारण मार्केट गिरेगा तो ऑलमोस्ट हम बेस के आसपास होंगे, बेस थोड़ी बहुत गिरेगा तो बेस बन जाएगा। तो फिलहाल मुझे ऐसा लगता है कि क्रूड ऑयल और सारे जो कमोडिटीज़ हैं गिर रहे हैं, तो इससे कुछ फ़ायदा मिलेगा इन्फ्लेशन को और यही एक मार्केट का बेस बनाएगा। लेकिन क्यों आज मार्केट नहीं उठ पाया अपना, ये एक बहुत बड़ा सवाल आप लोग को हो रहा होगा। तो सबसे पहली चीज़ है कि जो हमारे यहाँ का रिटेलर है वो क्या करता है, बहुत समझदार है, राइट। वो अठारह हज़ार में बीस हज़ार के सपने देख के, हसीन सपने देख के खरीदता है और वो आदमी पंद्रह हज़ार पे बेचता है। सिंपल सी चीज़ वही हो रही है और उल्टा होना चाहिए। इनफैक्ट हम लोग अभी खरीद रहे हैं इस समय, मैं खुद खरीद रहा हूँ इस समय, लेकिन मैंने सत्रह हज़ार छः सौ, अठारह हज़ार दो सौ उस एरिया पे जब भी मौका मिला मैंने बेचा। तो मैंने कहा भी, मैंने ऐसे, मैं बहुत ऑनेस्टली मैं हमेशा चीज़ें जो भी हैं बोल देता हूँ, तो मैंने वहाँ हमेशा कहा मैं तो भाई नहीं ले रहा हूँ, मैं तो बेच चुका हूँ और यहाँ पे हर बाउंस पे मैं जो भी थोड़ा बहुत बचा है उसको बेचता जाऊँगा। और लोग क्या बोल रहे थे, अरे तुम रह जाओगे, हम तो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार कर लेंगे। अभी देखो उनका हालत क्या, आधा पोर्टफोलियो साफ हो चुका है। तो ये एक बहुत बड़ी साइकोलॉजी है जो आपको अब समझ में आएगी, क्योंकि बियर मार्केट आपने कोविड में जो मार्केट था वो तो फटाफट गिरा और फिर उठना शुरू हो गया, लेकिन यहाँ पे आपको पेनफुल बियर मार्केट देखने को मिल रहा है। कई लोग बोलेंगे यार बीस परसेंट मार्केट नहीं गिरा तुम बियर मार्केट बोलते हो। अरे आपका पोर्टफोलियो गिरा है ना बीस परसेंट, तो आप बियर मार्केट में हो, ठीक है। <laughs> मैं नहीं हूँ बियर मार्केट में अभी, मेरा अभी चार पाँच परसेंट डाउन है, तो ठीक है, तो आप पर्सनली बियर मार्केट में हो तो मान लो। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि क्या यहाँ से बाय करना चाहिए, क्या यहाँ से बाउंस आ सकता है। मुझे ऐसा लगता है एक छोटा मोटा बाउंस यहाँ पे बनता है। छोटा मोटा मतलब निफ्टी में 400 500 पॉइंट और BankNifty में 1000 1200 1500 पॉइंट तक का बाउंस यहाँ पे बनता है। डाइवर्जेंसेस पॉजिटिव अपीयर हो रहे हैं निफ्टी में और BankNifty में। आज BankNifty ने नीचे की तरफ खींचा, mid cap small cap down थे, तो मिड कैप स्मॉल कैप समझ समझ सकते हो आप कि जिन लोगों ने कोविड के बाद चार चार पाँच पाँच गुना बनाया, अब वो उनसे रहा नहीं जा रहा है, मतलब बोल रहे हैं यार अब निकलो, बहुत हो गया, क्योंकि उनको अभी भी प्रॉफिट है। तो वो लोग, कई लोग बेच रहे हैं, कई लोग नहीं भी बेच रहे, कई लोग लॉस में बेच रहे होंगे फॉर श्योर। तो वो मिड कैप स्मॉल कैप में आपको वो सेलिंग दिखेगी। लेकिन एक चीज़ बता दूं आपको, mid cap small cap normally high inflation और हाई रेट एनवायरनमेंट में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं। इनफैक्ट जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं, जो इंडेक्स स्टॉक्स हैं, वो ज़्यादा अच्छा करते हैं। निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी हंड्रेड जो भी हैं वो आपको ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते दिखेंगे। इसलिए फिलहाल के लिए अगले छः महीने जो सेफ पैसा है हाई इन्फ्लेशन के रहते हुए, वो आपको ब्लू चिप में बनेगा, ना कि मिड कैप स्मॉल कैप में। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है।
अब Nifty 50 की बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो Nifty 50 का जो सपोर्ट है 15,150 पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है, जो अगले एक से दो दिन होल्ड करना चाहिए अनटिल अनलेस कोई तबाही मच जाए, तब तक ये होल्ड करेगा। और मुझे ऐसा लगता है यहाँ से हम 15,550 600 की तरफ एक बाउंस देंगे। 550 600 के पास जाते जाते हो सकता है वहाँ पे फिर से एक सेलिंग मिले। तो ये Nifty की बात हो गई और पॉजिटिव डाइवर्जेंसेस हैं तो काफ़ी ये प्रॉमिसिंग चीज़ हो सकती है। अभी BankNifty की बात करें तो 32,680 पे हम हैं और मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे 32,750 780 के ऊपर निकलने पे एक अच्छा बाउंस 33,200 तक हमको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे भी एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस निकल रहा है, भले ही आज नहीं उठ पाया लेकिन इसने एक अच्छा फॉर्मेशन किया है। और अगर गलती से भी ये गैप अप हुआ तो आप देखेंगे उसके बाद एक फॉलो थ्रू आपको बाइंग भी दिखेगी, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट लेवल 750 का इसके ऊपर निकलने पे आपको 400 पॉइंट का 400 टू 500 पॉइंट का अपसाइड मिलना चाहिए, ये पॉसिबिलिटी दिख रही है। मिड कैप स्मॉल कैप अभी मैं कुछ नहीं कह सकता, अभी यहाँ से दूर रहना चाहिए, सिंपल सी चीज़ है। IT जो इंडेक्स है वो अच्छा कर रहा है तो उस पर थोड़ा सा प्रॉमिसिंग है क्योंकि बहुत पिटाई हो चुकी है, आपको भी पता है, तो अच्छे स्टॉक्स पिक करने का समय है। आपका जो डॉलर है वो नीचे है तो रुपी भी थोड़ा सा स्ट्रेंथ दिखा रहा है, स्ट्रेंथ मतलब लो पे ही है लेकिन फिर भी थोड़ा सा रिकवरी दिखा रहा है। विक्स आपका डाउन है तो वॉलेटिलिटी थोड़ी सी कम हो रही है, तो ये सब चीज़ें मार्केट को थोड़ा सपोर्ट कर रही हैं। कुछ स्टॉक्स हैं जो प्रॉमिसिंग दिख रहे हैं। एफएमसीजी में आपका HUL बहुत अच्छा बाउंस इसने दिया है, मुझे लगता है यहाँ से और लेग्स होंगे, बाय the dip है ये। और आपका HDFC बोलूँ, ये भी एक अच्छा बेस बनाया है, 2050 मैंने आपसे पहले कहा था, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है 2000 2050, वहाँ से बाउंस आना चाहिए, नहीं आया तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, इसको 200-250 पॉइंट गिरेगा। बाउंस इसने दिखा दिया है तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। उसके अलावा एशियन पेंट्स ने अच्छा दिया क्योंकि क्रूड ऑयल गिरा है, लेकिन एशियन पेंट्स को जब तक क्रूड ऑयल 105 या 100 के नीचे नहीं आ जाएगा तब तक, लेकिन जब तक मैं 100 के नीचे आएगा तब तक मैं ये आपको एशियन पेंट 2800 2900 के ऊपर मिलेगा। तो बहुत अच्छा लेवल इसने दिया था बाय करने का, तो बहुत सारे लोगों ने यूज़ किया होगा। HDFC bank भी बेस बना रहा है, काफ़ी अच्छी इसमें फॉल आया है, बहुत अच्छे लेवल्स आए हैं, तो ये भी मुझे लगता है 1350 1360 की तरफ जा सकता है। तो ओवरऑल इन्फी हो गया आपका, 1414 पे है, 1380 1370 तक गया था, तो वहाँ से इसको भी अच्छा एक बेस बना है, मुझे लगता है ये 1450 60 तक जा सकता है। तो काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं जो बेस बना रहे हैं। टाइटन आपका वही स्टॉक है जो 2800 रिसेंटली में था, मतलब 1900 में लोग नहीं खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं। तो आप सोच सकते हो कि मेरे मेरे, मेरे को कोई बोले कि यार 1900 में आपको टाइटन मिल रहा है और आपको 6 महीने में 2800 जाने वाला है, अगर कोई बोल दे तो आप तुरंत खरीदोगे, राइट। लेकिन कभी कोई बोलेगा नहीं, मार्केट किसी को बताता नहीं, एक कन्विक्शन एक फीलिंग के साथ लेनी पड़ेगी। बिजनेस देखिए टाइटन का कैसा है, तो इस तरीके से आपको डिसीजन लेना पड़ेगा, मेरे कहने पे नहीं, किसी के कहने पे नहीं। हमेशा अपना एक कॉमन सेंस लगाइए कि स्ट्रॉन्ग स्टॉक गिरने पे मौका देते हैं। और रही बात फियर की, ऐसा फियर आपको बहुत कम मिलेगा, कोविड में मिला था, अभी मिल रहा है, ऐसा फियर 2 साल 3 साल में एक बार मिलता है। मतलब ये मौका अगर वापस से रैली शुरू हुई तो अगले 2 साल आपको खरीदने का मौका नहीं मिलेगा। ये सिंपल सी बात है और हुआ भी है, मैं ऐसा पास्ट डेटा को देख के बोल रहा हूँ।
तो ये सभी स्टॉक्स हो गए। उसके अलावा कुछ स्टॉक्स हैं जो अभी भी कमज़ोर हैं। मेटल काफ़ी कमज़ोर है, कमोडिटी साइकिल में आप देख सकते हैं रिसीजन का हल्ला मचता है तो वैसे कमोडिटीज़ गिरती हैं, तो इसलिए आपकी मेटल की अच्छी खासी पिटाई हुई है। टाटा स्टील मैंने 800 बोला था, लोग हंसते थे, अरे कहाँ यार तुम, 800 आ गया ना भाई, ले लो, ठीक है, मतलब मेरे कहने पे नहीं, अपने दिल, दिल की तसल्ली के लिए ले लो। लेकिन मैंने बोला था कि मैं तो नहीं खरीदूंगा 700-800 के पहले, और आप देख लो 860 पे आ चुका है। इसका जो लो है वो है आपका ऑलमोस्ट 840। तो मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी सारे स्टॉक अच्छे वैल्यूएशन पे आ गए। वेदांता को देखिए आप, हिंडाल्को को देखिए 320, ये 460 480 चल रहा था, तो मतलब काफ़ी अच्छा वैल्यूएशन आ रहा है, लेकिन आपको वेट कराएगा ये सब शेयर जो है, आपको वेट कराएंगे। वेदांता देखिए 480 कितना चल रहा था, 230 हो गया। तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। ये सारे स्टॉक्स मैंने बात किए, अपना थोड़ा दिमाग लगाइएगा, एनालिसिस लगाइएगा, उसके बाद ही आप इन्वेस्ट करिएगा। मेरे कहने पे नहीं, किसी के कहने पे मत इन्वेस्ट करिए, लेकिन अपना दिमाग जब अपना एक स्टडी बोले तभी आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। सिर्फ मैं आपकी हेल्प करने के लिए कि किस तरीके से मार्केट सपोर्ट बना रहा है, उठ सकता है नहीं क्या, ये सब हेल्प करता हूँ। और हमारे टेलीग्राम चैनल है, उसका वीडियो के पिन कमेंट में आपको लिंक भी मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे काफ़ी सारे लिंक्स हैं, हमारा गाइडेंस ग्रुप है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको मार्केट में गाइडेंस की ज़रूरत है। देखिए मार्केट में सीख के गाइडेंस के अंदर काम करके ही आप ग्रो कर पाओगे। अगर आपको लगता है कि यार आ, मैं किसी का कोर्स कर लिया हूँ तो मैं तो अब चैंपियन बन जाऊँगा, कोर्स से कुछ नहीं होता। बारहवीं पास करने के बाद हर आदमी को नौकरी नहीं लगेगी। जो फाइट मारेगा, जो मेहनत करेगा, जो एक एक्स फैक्टर लेके आगे बढ़ेगा, वही आदमी बेटर करेगा। यहाँ पे भी वही है, एटी परसेंट लोग पैसा बनाएंगे नहीं बनाएंगे वो उन पर डिपेंड करता है कि वो बाकी ट्वेंटी परसेंट से कुछ सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं। इसीलिए मेजोरिटी जो है पैसा नहीं बनाती मार्केट में, लालची होते हैं लोग, एक दूसरे को मतलब भरोसा नहीं करते। बहुत सारे लोग, आज एक बंदे ने मैसेज किया, बड़ा अच्छा मैसेज था, उसने बोला जिस दिन लाल मेरा प्रॉफिट होता है उस दिन मैं आपके अगेंस्ट जाता हूँ। तो मैंने बोला देखो मैं तो किसी को नहीं बोला कि मेरे फेवर में जाओ या अगेंस्ट में जाओ, मैं तो अपना एक न्यूट्रल एनालिसिस देता हूँ, ठीक है। मार्केट मेरे हिसाब से चले ना चले मुझे नहीं फर्क पड़ता, मैं अगले दिन मूव ऑन कर लेता हूँ। लेकिन वो बंदा ऐसा बोल रहा है, मतलब उसको पता चल गया एक प्रॉब्लम कि मेरे एनालिसिस के हिसाब से अगर चलोगे तो कम लॉस होगा, ठीक है, एंड कम लॉस होगा मतलब ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो कम लॉस करने पे फोकस करेंगे तो प्रॉफिट अपने आप होने लगेगा। यही मैंने भी किया पिछले दो तीन साल में, और इससे मुझे खुद पर्सनली हेल्प मिली। मेरा पीएनएल मैंने कई बार शेयर भी किया, आगे आने वाले समय में आपको शेयर करेंगे तो आपको होश ही उड़ जाएंगे इस साल का जो होगा। लेकिन अभी मैं सस्पेंस रख रहा हूँ क्योंकि it will be a big blast for the whole trading community, सारे जितने भी ट्रेडर्स हैं, क्योंकि मैं ऐसे ऐसा एग्जाम्पल सेट करूंगा ना इस साल कि लोग उसकी दाद देंगे सालों आने तक, ठीक है। और मैं सीरियसली बता रहा हूँ, बहुत सारे मेरे क्लोज फ्रेंड्स जानते हैं, वो फिगर जानते हैं, कुछ लोग मुझसे मिलते हैं जहाँ भी, तो मैं उनको पर्सनली दिखा देता हूँ कि देखो। तो पॉइंट सिंपल है, कैसे हुआ ये सब, बिलीव करके, किस पे, सामने वाले पे, मार्केट पे नहीं, अपने आप पे। तो अपने आप पे बिलीव करिए, अपनी एजुकेशन पे सीखिए, समझिए, आगे बढ़िए। यही मैं चाहता हूँ। मेरी दुआ आपके साथ है। Thank you very much guys, see you soon, take care. और मार्केट में फ़िलहाल बॉटम बन सकता है, तो थोड़ा बाय द डिप वाली रणनीति रखिए। स्टॉप लॉस 15,150 है, उसके नीचे गए तो फिर तीन चार सौ पॉइंट और नीचे जाएंगे 14,700, 14,300, 400 के आसपास, 14,100 वो लेवल आ जाएंगे। अगर हमने गलती से भी 15,100 का लेवल तोड़ा नीचे की तरफ क्लोजिंग बेसिस पे। बस ये कहना था guys, thank you very much guys, see you soon.